Teesre Mahayuddh Ka Apradhi, लेखक स्वर्गीय श्री Om Prakash Sharma ji. एपिसोड चार। चूँकि भुवन के अतिरिक्त रात में सभी व्यस्त रहे थे, इसीलिए दिन विश्राम में ही बीता। निश्चय ये हुआ था कि सांझ होते ही सब जुआ घर में आज अवश्य मिलेंगे। कुल मिलाकर अभी तक आशा का कोई चिन्ह दिखाई नहीं पड़ा था। अब तो आशा मास्टर आंख पर ही केंद्रित थी। तीसरे पहर भुवन को सूचना मिली, हेलो हेलो, मास्टर आंख आपकी प्रतीक्षा में है। कौन? वीनस? हुमाम को सुल्ताना के ग्रहों में उलझाकर भुवन अकेले ही समुद्र के किनारे आए। मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार समुद्र दूर दूर तक शांत था। कुछ रकम जमा कर आज भुवन ने बिना चालक का मोटर बोट प्रति घंटे के किराए के हिसाब से ले लिया था। किसी को संदेह ना हो, इसीलिए भुवन कई मील का फालतू चक्कर काटकर वहां पहुंचे जहां सागर तल में पनडुब्बी उनकी प्रतीक्षा कर रही थी। तट से सात मील दूर भुवन ने बेतार यंत्र से अपने पहुंचने की सूचना दी। पनडुब्बी का ऊपरी सिरा जल से बाहर आया। दूर कोई देखे तो समझे कि दो मोटर बोट लहरों में अटक रहे हैं। कमांडर तरंग ऊपर आई। भुवन का अभिवादन करते हुए तरंग ने छोटा सा एक पैकेट भुवन को थमाते हुए कहा, ये है आपकी वस्तु महामहिम। धन्यवाद। फादर विलियम को शिकायत है। शिकायत? भुवन चौंके। हाँ, उन्होंने कहलवाया है कि आपके संदेश में विवरण नहीं मिल रहा है। हाँ, विवरण मैं जानबूझकर नहीं भेजता, हमें सतर्क रहना है ना, इसीलिए। उन्होंने पूछवाया है क्या कोई प्रगति हुई? नहीं जी, वो जी। कमांडर तरंग कुछ कहना चाहती थी, परंतु कहते कहते रुक गई। कुछ कह रही थी ना? जी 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 कुछ नहीं। बुरी बात है, जुबान पर आई बात को कह ही देना चाहिए। उन्होंने कहा है कि बच्चों से कहना वो संसार के सात सर्वश्रेष्ठ पुरुष हैं। भुवन मुस्कुराए। इसके बाद जरूर उन्होंने हम सातों को उल्हाना दिया होगा। जी, लजाई सी कमांडर तरंग ने कहा। कहा कि उन्हें गफलत में नहीं रहना चाहिए, उन्हें हर क्षण ये सोचना चाहिए कि मानसून आरंभ होने में अब देर नहीं है। विश्व तीसरे महायुद्ध के द्वार पर तेजी से पहुंच रहा है, जल्दी करें। भुवन पूर्ववत मुस्कुराते रहे। तरंग जी, फादर को दूर जाकर संदेश भेजना। जी, कहना कि हम सात श्रेष्ठ पुरुष हों या ना हों, सातों जीवन दर्शन के मामले में फादर के शिष्य अवश्य हैं। गफलत ना की है ना करेंगे। समस्या का सूत्र खोजने के लिए सभी संभव यत्न किए जा रहे हैं। जी, मैं कहूंगी। अब जाओ।
अभिवादन करके तरंग पनडुब्बी में चली गई। फिर शनई शनई पनडुब्बी जल में समा गई। यकायक भुवन मोटरबोट स्टार्ट करते करते रुक गए। कुछ पक्षी थे जो झुंड रूप में उड़ते हुए यहाँ तक चले आए थे, परंतु दूर दूर तक असीम जलराशि देखकर झुंड अब लौट रहा था। एक शिशु पक्षी शायद थक गया था, इसीलिए झुंड से निकलकर मोटर बोट में आ बैठा था। साधारण सी घटना विचार दृष्टि को दूर ले गई। कैसा अद्भुत है ये संसार, कैसे सुंदर हैं इसके प्राणी और महिमामयी प्रकृति। कैसे पागल हैं वो मनुष्य जो सत्ता के लिए देश, धर्म और जाति की श्रेष्ठता के नारे लगाकर संसार को युद्ध की भट्टी में झोंक देते हैं। विरासत में वो छोड़ जाते हैं सड़ती हुई विकृत लाशें, जीवित इंसान में हिंसक जानवर की आत्मा, वीरान खेत और उजड़े हुए नगर। भुवन ने मोटरबोट स्टार्ट किया। अगला दृश्य। सभी को अजीब उलझन में डाल दिया था मिस्टर आंख ने। उसे जुआ घर में खोलकर बांटा गया था। जुआ घर में उसकी सुई पश्चिम उत्तर की दिशा में संकेत कर रही थी। जयंत और जगत को ये जिम्मेदारी दी गई कि वो जन्नत निशा के दूसरे छोर तक, अंत समुद्र तट तक जाकर देखें। घंटे भर से भी अधिक का काम नहीं था। एक तेज टैक्सी ले ली गई। यूं इस सफ़र में जयंत और जगत की मुलाकातें कम ही होती थीं, परंतु एकांत में भी कुछ वार्तालाप नहीं हुआ। टैक्सी कार में बैठते ही जगत इत्मीनान की नींद सो गया। दो चार बार जैसे जयंत ने टोका भी, परंतु जगत हाँ हूँ करके फिर सो गया। टैक्सी कार जन्नत निशा द्वीप के पश्चिमी तट पर पहुंच गई। मास्टर आंख की सुई अब भी पश्चिमी उत्तर ही बता रही थी। जयंत जगत को जगाकर तट पर ले गया। अब बोलो, जयंत ने जगत से कहा। उबासी लेते हुए जगत ने सिगरेट सुलगाई। वापस चलो। लेकिन ये सुई, ये मास्टर आंख है, चक्रवात का नहीं, फ्लोरा का पता बताती है। बरबस ही जयंत को हंसी आ गई। तो चलें? हाँ। क्यों? मैं बहुत डर गया हूं मिस्टर जासूस। क्यों? सोचता हूं सुराग नहीं मिल रहा है, तीसरा महायुद्ध होना निश्चित है। ओ, उसमें कम से कम मेरा मरना निश्चित है। अच्छी खासी भविष्यवाणी कर लेते हो। हाँ, तो इसी कारण उदास हो? उदास नहीं हूं, थका हुआ हूं। प्रेत लीला के कारण? नहीं, प्रेम लीला के कारण। ओ, यहां भी व्यभिचार शुरू कर दिया मिस्टर जासूस। पतित व्यक्ति हो तुम।
प्यारे जासूस, वो बेवकूफ़ था जिसने कुत्ते की पूंछ बारह साल नली में रखकर ये जाना था कि पूंछ सीधी नहीं हो सकती। हमने तुम्हें पहली मुलाकात में ही बता दिया था कि तुम विधवा आश्रम टाइप हो और रहोगे। वाह! <laughs> जयंत हंसा। तो तुम हो बेटा सदा सुहागी आश्रम। ईश्वर की कृपा है, वो शक्कर खोरे को शक्कर और मूंजी की टक्कर देता है। तो शहजादी के साथ खूब गुजर रही है। खूब गुजर गई। अगला शिकार, मीको की सुल्ताना। कमबख्त सपने में भी दिखाई देने लगी है। लानत है। लानत नहीं, आरज़ू है बेटा। एक ऐसी आरज़ू जो युद्ध में मरने से पहले पूरी होगी। बात बदल दो, कोई और बात करो। ज़रूर कोई और बात करो। ये बातें तगड़े हाजमे वाले ही हजम कर सकते हैं। कार वापस जुआ घर पहुँच गई। मजबूरी थी। जयंत से रिपोर्ट पाकर भुवन ने जुआ घर के एकांत में जुपिटर से संबंध बनाया। पूछा, मास्टर आँख कहती है कि हम गलत जगह हैं। क्या मास्टर आँख पर पूर्ण विश्वास करें? पंद्रह मिनट बाद उत्तर मिला। जुपिटर बोलता है, मास्टर आँख गलत नहीं हो सकती। खुली कार्यवाही नहीं की जा सकती। खोज जारी रखिए। अजीब स्थिति थी। एक और बागारोफ और बॉन्ड तुरंत मास्टर आँख को आजमा लेने के पक्ष में थे। दूसरी ओर राजेश कुछ कार्यवाही मीको में ही पूरा कर लेना चाहते थे। बिना नक्शे के भी सभी इस तथ्य से सहमत थे कि मीको के जन्नत निशा द्वीप के बाद समुद्र द्वीप नहीं है, अफ्रीका महाद्वीप की दक्षिणी भूमि है। रात भर को निश्चय फिर टाल दिया गया। सभी साथी पुनः बिखर गए। अगला दृश्य। नूर खां। ये जुदा बात है कि सुल्ताना मीको द्वीप समूह की सर्वोच्च शासक है, परंतु कई बार शासन व्यवस्था में ये प्रश्न उठ चुका है कि वास्तविक शासक नूर खां है या सुल्ताना। दबी ज़ुबान से लोग ये भी कहते थे कि खानदानी वज़ीर आज़म ने विदेशों में करोड़ों रुपए की संपत्ति अर्जित कर रखी है। पूरा मंत्रिमंडल नूर खां ही निश्चित करता था। शासन चाहे जो कहता हो, परंतु शासन की लगाम नूर खां सदा अपने हाथ में ही रखता था। हर मामले में वो बहुत सुलझा हुआ व्यक्ति था। अजीब कूटनीतिज्ञ था। न प्रजा ने कभी उसके चेहरे पर पस्ती देखी और न कभी मस्ती देखी। उसकी मुखमुद्रा शांत रहती थी। उसकी आँखें इंसान को बाघ की तरह घूरती थीं। तीसरे पहर वो फिर महल आया। महल से लौटने और वापस आने के दौरान वो खाली नहीं बैठा। उसने बूढ़े पुलिस अधिकारी से सलाह मशवरा किया और आने वालों की सूची को गहनता से देखा। पिछले सप्ताह जितने भी यात्री आए, उन सभी को नोट कर लिया। फिर उनका अपने ढंग से वर्गीकरण कराकर संदिग्ध व्यक्तियों की लिस्ट तैयार कराई। इसके बाद वो महल पहुँच गया। गहरी नींद से सोकर सुल्ताना अभी अभी उठी थी। उठने के बाद भी वो बहकी बहकी बातें कर रही थी।
मैं गुनाहगार नहीं हूं, मैंने गुनाह नहीं किया। वजीर आजम, फिर मुझे फरिश्ता जिन बनकर क्यों सताता है? फरिश्ता, जिन तथा अजीब सी गुलाबी आंखें। वास्तव में नूर खां अपना शक पक्का करना चाहता था। उसने हिप्नोटिज्म के एक जानकार को बुलाया। उसने पहली नज़र में ही ये बता दिया कि सुल्ताना को हिप्नोटाइज किया गया है और हुमाम अब भी महल में थे। ग्रहों और नक्षत्रों में उलझे हुए नूर खां स्वयं वहां पहुंचा। हजरत ज्योतिषी साहब, हुजूर आप। चौंक कर हुमाम उठा। सुबह सुल्ताना को देखने आप गए थे? जी हाँ। अकेले? जी नहीं, मेरे साथ हजरत बेनाम थे। हजरत बेनाम कौन? हुमाम निरंतर भुवन द्वारा हल्के हिप्नोटिज्म के असर में रहता था। हजरत बेनाम, उन्हें कौन नहीं जानता? मैं नहीं जानता। आपको जानना चाहिए वजीर आलम, इस्लामी दुनिया में उनसे बड़ा आलिम नहीं है। वो कहाँ के रहने वाले हैं? ये पूछिए कि वो कहाँ के रहने वाले नहीं हैं। जिस जिस मुल्क में मुसलमानों की हुकूमत है वहाँ बेनाम भी हैं। हम्म किसी से ज़्यादा बात करना नूर खां को पसंद नहीं था। वो लौट गया, परंतु हज़रत बेनाम के नाम को वो भूला नहीं। उसने अपने कार्यालय में पहुंचकर सप्ताह में आने वाले यात्रियों की लिस्ट दिखवाई। उसमें हज़रत बेनाम की आमद नहीं थी। फिर पिछला महीना और पिछला महीना, परंतु हज़रत बेनाम अगर कहीं आए हों तो मिलें। संदिग्ध व्यक्तियों की लिस्ट में एक नाम और जुड़ गया। द्वीप का गृह मंत्री मुलाकात के लिए हाजिर था। ये लीजिए, नूर खान ने उसकी ओर एक लिस्ट बढ़ाते हुए कहा, इतने आदमी फौरन गिरफ्तार कर लिए जाएं। जांच आप करा चुके हैं? हाँ। उम्मीद है कि मैं ये सभी गिरफ्तारियां आधी रात से पहले ही कर लूंगा। हम्म गंभीर स्वर में नूर खां बोला, कुल चालीस आदमी ही तो हैं। जी, मैं सीधा जेल पहुंच रहा हूं। हर गिरफ्तार व्यक्ति को एक बार एक नज़र देखूंगा। जी हुजूर। कुछ कहना है? गुस्ताखी माफ, सिर्फ एक सवाल पूछना चाहता था। इजाजत है। सुल्ताना के प्रेत कांड से इन गिरफ्तारियों का क्या ताल्लुक है? अभी बच्चे हो, समझने से भी नहीं समझोगे। जी आदाब। जाते हुए गृहमंत्री को नूर खान ने टोका, सुनो। जी। क्या भूत प्रेतों पे विश्वास रखते हो?
जी नहीं। तब क्या ये तय नहीं है कि ये शरारत है? जी हाँ, शरारत तो है। शरारत घर के और बाहर के दोनों ही तो कर सकते हैं। पहला नंबर बाहर वालों का होना क्या गलत है? जी नहीं। दूसरा नंबर घर वालों का होगा। जी। फिर एक नंबर तीसरा भी होगा। तीसरा? हाँ, आला हुजूर सुल्ताना का। गृह मंत्री चौंका। चौंक कर उसने दृष्टि उठाई और फिर झुका ली। मैंने कहा था ना, तुम अभी बच्चे हो। हुकूमत तभी चलती है जब किसी की परवाह ना की जाए। जा सकते हो। अगला दृश्य। राजेश और जयंत अपने होटल पहुंचे। देखकर उन्हें चौंक जाना पड़ा। उसके इंतजार में बाकायदा पुलिस का एक दस्ता था, जिसने उन्हें पहुंचते ही घेर लिया। यूं दोनों के पास पासपोर्ट थे। वो दक्षिणी अफ्रीका के नागरिक थे और रहीम अली तथा करम अली नाम था। गिरफ्तारी के वारंट पर केवल लिखा था, संदिग्ध व्यक्ति। हथियारबंद पुलिस ने उन्हें कुछ कहने का अवसर ही नहीं दिया। लॉरी से स्टीमर में, स्टीमर से फिर लॉरी में उन्हें पांचवें द्वीप में स्थित जेल में पहुंचाया गया। तब जबकि लॉरी से उतारकर दोनों को स्टीमर में चढ़ाया गया, जयंत ने कहा भी, बड़े भाई, हम्म, मौका है, कूदो। परंतु राजेश ने रोक दिया। उसकी बांह थाम कर कहा, जरूरत नहीं है। क्यों? जेल पहुंचकर भी तो भाग सकते हैं। लेकिन जान तो ले मामला क्या है, चिंता क्यों करते हो? राजेश और जयंत दोनों तब चौंके जबकि उन दोनों को जेल के एक कमरे में प्रधानमंत्री नूर खां के सम्मुख खड़ा कर दिया गया। ओ आप, नूर खां मुस्कुराया। राजेश उत्तर में केवल मुस्कुरा भर दिए, परंतु जयंत ने झल्लाकर कहा, आपके मुल्क में मेहमानों की ये भी खातिर होती है हुजूर? नूर खां के चेहरे पर नाराजगी के चिन्ह नहीं उभरे। शांत स्वर में उसने कहा, बैठिए। दोनों बैठ गए। हुकूमत चलाना और सांप पालना एक जैसा ही है। हर वक्त डर रहता है कि कब कोई डस ले। मैं आपको अपराधी घोषित नहीं कर रहा हूं दोस्तों। क्या हम जान सकते हैं कि हमें क्यों गिरफ्तार किया गया है? बताऊंगा मेरे दोस्तों, पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि ये जेल ज़रूर है, लेकिन किसी तरह की आपको तकलीफ नहीं होगी। आप लोगों के लिए यहाँ खास इंतज़ाम किया गया है। बढ़िया खाना मिलेगा और बढ़िया आराम का इंतज़ाम किया गया है। शुक्रिया। जयंत उपेक्षा से मुस्कुराया।
शुक्रिया अदा करने की आपको ज़रूरत नहीं है। शुक्रिया अदा मैं करूँगा आपका। कुछ दिन बाद। मैं जानता हूँ कि आपको नाराज़गी है। मैं आपको ये खबर भी देना चाहता हूँ कि सिर्फ़ आप ही गिरफ़्तार नहीं हैं। आप उनतीस और तीसवें व्यक्ति हैं। दस और गिरफ़्तार होने वाले हैं। मैं ये नहीं कहता कि आप अपराधी हैं, परंतु इससे मुझे इनकार भी नहीं है कि मुझे आप पर संदेह है। क्या संदेह है? जयंत ने तीखे स्वर में पूछा। बताता हूँ, धीरज रखिए। कल रात आप कहाँ थे? सीधा प्रश्न। परंतु प्रश्न का उत्तर देने के लिए नूर खान ने उन्हें बाध्य नहीं किया। शायद वो जल्दी में था, इसीलिए जवाब की प्रतीक्षा किए बिना ही उसने कहा, आप ना तो रात में अपने होटल में थे और ना जुआ घर में। कहाँ थे? कौन कहता है कि हम जुआ घर में नहीं थे? जयंत तैश में बोला। ओ, बस बेकार है मेरे दोस्त। मैं ये सहन नहीं कर सकता कि कोई मेरी अवस्था को चैलेंज करे। इसका अर्थ ये है कि आप हमारी सफ़ाई ही सुनना नहीं चाहते। मैं आपको मुजरिम कब मानता हूँ? तब हमें यहाँ क्यों लाया गया है? इसीलिए कि आप रात में कहाँ थे, ये मेरी जानकारी में नहीं है। हम जुआ घर में थे। मैं नहीं मानता। हम प्रमाणित कर सकते हैं। मैं अदालत नहीं हूँ। यहाँ की राजनैतिक व्यवस्था आपको दंड दे चुकी है। दंड? वो दोनों चौंके। आपको प्रति व्यक्ति पचास हज़ार मीको डॉलर जुर्माने के देने होंगे। अजीब न्याय है, जयंत बड़बड़ाया। वैसे चिंता करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। आपके खाने रहने और मनोरंजन की पूरी व्यवस्था रहेगी। कोई व्यक्ति आपकी तलाशी भी नहीं लेगा। जो भी पत्र आप देंगे उसे पहुँचा दिया जाएगा। हम संयुक्त राष्ट्र संघ को पत्र देंगे, जयंत बोला। ये सरासर बेइंसाफी है। बेकार की बातें मत करो मित्र। मेरा मतलब ये है कि आप पत्र लिखकर अपने देश से जुर्माने की राशि मंगा सकते हैं। जब तक जुर्माना अदा ना होगा आप जेल में ज़रूर रहेंगे, लेकिन अतिथि बनकर। और अगर हम जुर्माना अदा ना करें तो? नूर खां के गंभीर चेहरे पर क्षण मात्र के लिए मुस्कुराहट आई और लुप्त हो गई। मैं जानता हूँ कि आप जुर्माना अदा कर देंगे। हम हरगिज जुर्माना अदा नहीं करेंगे। हम ये जानना चाहते हैं कि वैसे स्थिति में क्या हमें जीवन भर जेल में रहना होगा? नहीं मित्र, नहीं। मी को छोटा देश है, इंसानी खून की कहाँ ज़रूरत नहीं होती। जेलों में हम अन्य देशों के नागरिकों को रखना पसंद नहीं करते। सामान्य व्यक्ति के लिए ये सुनकर सिहर जाने वाली बात थी ये। अगला दृश्य। तब जबकि भुवन वापस लौटे, दरवाजे पर पूछा गया, आपको कहाँ जाना है? मैं शाही मेहमान हूँ। नाम? बेनाम। ओ हजरत बेनाम, आइए, आपकी तो प्रतीक्षा थी। मेरी प्रतीक्षा? जी। एक साथ कई पुलिसमैनों ने भुवन को पकड़कर खींच लिया और जबरन महल के दरवाजे से बाहर खड़ी पुलिस की लॉरी में बैठा दिया। मुझे कहाँ ले जाया जा रहा है? थोड़ी देर में आप जान लेंगे। क्या मुझे गिरफ्तार किया गया है? ये भी आप थोड़ी देर में जानेंगे। अजीब बात है, मेरी ओर देखकर बात कीजिए। हम मजबूर हैं हजरत। क्या मतलब? हम जानते हैं कि आप आलिम आदमी हैं, लेकिन हुजूर हमें ख़ास हुक्म है कि आपसे कोई बात ना की जाए और आपकी तरफ नज़र उठाकर देखा भी ना जाए। भुवन शांत थे, ऐसे जैसे कोई सर्वशक्तिमान पुरुष आपदा को देखकर मुस्कुरा दे। जेल में भुवन को नूर खां के सम्मुख प्रस्तुत किया गया। कमाल का आदर। नूर खां ने उठकर भुवन का हाथ चूमा, फिर आदर के साथ पहले उन्हें बिठाया, फिर स्वयं बैठा। हुजूर, मैं मजबूर हूँ, नम्र स्वर में नूर खां ने कहा। बात क्या है? शांत स्वर में भुवन ने पूछा। आला हुजूर, सुल्ताना का हुक्म है कि आपको जेल में बंदी की हैसियत से रखा जाए। हुजूर, मैं मीको का प्रधानमंत्री हूँ, सुल्ताना का हुक्म मानना मेरी मजबूरी है। क्या मैं अपनी गिरफ्तारी की वजह जान सकता हूँ? कूटनीति के देखते नूर खां तनिक मुस्कुराया। हुजूर, मूसा के देश निकाले के हुक्म की क्या कोई वजह थी? ईसा को सलीब पर लटकाने की भी तो वजह नहीं थी। हम्म भुवन ने दृष्टि उठाकर नूर खां को देखा। चतुर नूर खां ने तुरंत दृष्टि झुका ली। वैसे आला हजरत, कहा यह गया है कि आप बिना पासपोर्ट के मीको में दाखिल हुए हैं। मैं आपको पासपोर्ट और वीज़ा दिखा सकता हूँ। मैं जानता हूँ आला हजरत, सफ़ेद बाल मैंने धूप में तो नहीं किए हैं, सब कुछ जानता हूँ, लेकिन हुक्म से लाचार हूँ। हूँ कुछ पल मौन छाया रहा। तो मैं अपने आप को कैदी ही समझूं। तब तक आला हजरत, जब तक एक लाख मी को डॉलर आप बतौर जुर्माने के अदा ना कर दें। हूँ आला हुजूर, सुल्ताना का एक हुक्म और भी है। क्या? एक लाख मी को डॉलर आपको विदेशी मुद्रा के रूप में जमा कराने होंगे। अगर यहीं की मुद्रा जमा कराने की बात होती तो हुजूर इतनी हैसियत मेरी भी है, ज्योतिषी हुमाम भी इतना कर सकते हैं। हम्म मैंने कहा ना हुजूर, हुक्म मानना मेरी मजबूरी है। वैसे जब तक जुर्माने की रकम आप बाहर से कहीं से मंगवा ना लें, आपको किसी तरह की तकलीफ ना ही होगी। ठीक है। अजीब मिजाज पाया है आला हुजूर सुल्ताना ने।
आज शाम चालीस आदमियों की गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। उन चालीस आदमियों में आप चौंतीसवें हैं। आप कितने बड़े आलिम हैं, ये तो हुजूर दुनिया जानती है। लेकिन और भी हैसियत वाले विदेशी गिरफ़्तार किए गए हैं। हुक्म मानना मेरी मजबूरी है। भुवन मुस्कुराए। मैं आपकी मजबूरी समझता हूँ। क्या आप मुझे अपना हाथ दिखाएँगे? हाथ? हाँ। हुक्म मानना तो आपकी मजबूरी है। जरा ये देखना चाहता हूँ कि कहीं ये मजबूरी आपकी किस्मत का लेख तो नहीं। ओ, कुटिलता से नूर खां ने संकोच का अनुभव किया। हज़रत, मैं बहुत मामूली आदमी हूँ। इस मुल्क का रिवाज है कि वज़ीर आज़म का बेटा वज़ीर आज़म होता है। वज़ीर होना, किसी शाह का वज़ीर होना क्या आसान काम है? मैं इसे अपनी बदकिस्मती मानता हूँ। आज क्या देखिएगा, किस्मत तो बुरी है ही। भुवन ने कुछ क्षण नूर खां को देखने का उपक्रम किया। बिल्कुल ठीक कहते हो वज़ीर आज़म। नूर खां चौका। किस्मत का लेख मैं तुम्हारे माथे पर भी साफ़ देख रहा हूँ। नूर खां जैसे सुलग कर आग हो गया। उसकी भी मजबूरी ये थी कि वो भुवन को आँख उठाकर नहीं देख सकता था। वज़ीर आज़म, खुदा से अपनी खैर के लिए दुआ माँगता हूँ। कोई नहीं जानता कि क्या होने वाला है। कहीं दूर से बहुत गहरा और तेज तूफ़ान उठ रहा है। जाने उसमें और क्या क्या होगा, लेकिन तय है कि उसमें आप वज़ीर आज़म ना रहेंगे। खुदा आप पर रहम करे। इतना कहकर भुवन उठे और कमरे से बाहर आ गए। वार्डन उन्हें जेल की ओर ले जा रहा था। अगला दृश्य। स्त्रियाँ बॉन्ड की कमज़ोरी हैं। मोटर बोट से लौटते समय बॉन्ड की नज़र एक स्त्री पर पड़ गई। कार्निवाल द्वीप के तट पर ही बॉन्ड ने उसे पकड़कर आलिंगन में भर लिया। स्त्री को यह पसंद नहीं आया। उसने शोर मचा दिया। दिक्कत केवल ये थी कि बांड और बागारोफ स्पष्ट रूप से विदेशी थे। कुछ व्यक्ति ये हल्ला सुनकर दौड़े आए, परंतु कुपित बॉन्ड स्त्री समेत भागने में सफल हो गया। इस दौर में बागारोफ मात्र दर्शक बना रहा। जिस स्त्री को बॉन्ड लेकर भागा, वो वास्तव में बैले नर्तकी थी। जब नाचने वाले व्यक्तियों से बॉन्ड मुक्केबाजी कर रहा था, तब भागने के यत्न में एक मुक्का उस स्त्री को भी लग गया। फलस्वरूप बॉन्ड जब उसे लेकर भागा तो वो लगभग अर्ध बेहोशी में थी। बॉन्ड इसे लेकर अपने खेमे में घुस गया। काफ़ी रात हो गई थी। बागारोफ भूखा था, अतएव बागारोफ ने अपने डेरे में ये समय विस्की पीने में बिताया। दोनों के डेरे बराबर ही थे। आधे घंटे बाद बॉन्ड बागारोफ के डेरे में आया। खुश? बागारोफ ने पूछा। नहीं, स्त्री अधिक मनोरंजक नहीं रही। वो मुझसे डरी डरी सी थी। बहरहाल वो अब रात भर मेरे डेरे में रहेगी। तो चले नौकरी पर। मैं तैयार हूँ।
बागारोफ उठकर खड़ा हो गया। वो दोनों कार्निवाल के जुआ घर में पहुंचे। समय से बहुत लेट हो चुके थे। उनके स्थान पर दो चीनी काम कर रहे थे। उनसे कहा गया कि वो जाकर मालिक से मिलें। बागारोफ और बॉन्ड मालिक के डेरे तक तो साथ साथ ही पहुंचे, परंतु डेरे के बाहर बागारोफ बोला, सुनो बॉन्ड, चीनी शायद मालिकाना रोब जमाना चाहता है। कुछ किचकिच करेगा, मैंने कॉफ़ी पी ली है, हो सकता है कि मैं काबू से बाहर हो जाऊं, इसीलिए तुम ही उससे निमट लो, समझे? समझा। बागारोफ अपने डेरे की ओर चला गया। बॉन्ड चीनी के डेरे में प्रविष्ट हुआ। चीनी मस्त था, उसके एक हाथ में जाम था और दूसरी बाह में एक सुंदरी। बॉन्ड का मूड खराब तो था ही, कुछ और भी खराब हुआ, परंतु प्रगट में मुस्कुराते हुए वो बोला, हेलो बॉस। यूं मालिक बॉन्ड का आदर करता था, परंतु झोंक में था। दृष्टि उठाकर गुर्राया, हाँ, हम लोग जन्नत निशा की ओर घूमने चले गए थे, लौटने में कुछ देर हो गई। हाँ। चीनी की गुर्राहट में और तेजी आई। बॉन्ड का जैसे अंग अंग सुलग रहा था, परंतु प्रगट में वो बोला, तो हम लोग काम पे जाएं?
नहीं, माफी मांगनी होगी।
एक तरफ रूखे स्वर में चीनी ने बॉन्ड से ये कहा और दूसरी तरफ अपनी बाह में लिपटी सुंदरी के होंठ चूम लिए। बात साधारण थी। कोई और समय होता तो बॉन्ड इस हरकत को मजाक में ले जाता, परंतु आज स्त्री के प्रति उसकी अतृप्ति थी। चीनी के साथ नागिन की तरह लिपटी युवती को देखकर इस क्षण बॉन्ड को झुंझलाहट हुई, मानो कार्निवाल का मालिक ना होकर हेनरी फोर्ड का वंशज हो गया था। बॉन्ड से बैठने को कहने की बजाय वो ऐसा व्यवहार कर रहा था मानो बॉन्ड उसका जर खरीद गुलाम हो। चूंकि बॉन्ड अभी सूखा ही था, अभी विस्की उसने छुई भी नहीं थी, इसीलिए झुंझलाहट को दबाते हुए कहा, बॉस मेरा ख्याल है मैं अपने काम पे चला जाऊं, इस विषय में हम लोग सुबह बात कर लेंगे।
नहीं।
लड़खड़ाता हुआ चीनी उठा और बॉन्ड के निकट आकर मच्छर सा मुंह बनाते हुए बोला,
ये कार्निवाल किसका है?
तुम्हारा।
तुम यहाँ क्यों हो?
तुम्हारी इच्छा से।
यहाँ क्या हो?
नौकर।
नौकरी पर समय से नहीं पहुंचे?
हाँ।
गलती है?
हाँ।
माफी मांगो।
बॉन्ड ने मुस्कुराने का उपक्रम किया। चीनी को तो सनक चढ़ गई थी। बॉन्ड की टाई पकड़ते हुए उसने कहा,
माफी मांगो।
बॉन्ड अब भी शांत रहा।
तुम माफी नहीं मांगोगे नीच यूरोपियन?
नहीं।
तो लो।
अपनी जान में चीनी ने बॉन्ड को कसकर मुक्का जमाया। जहां तक लगने का सवाल था, बॉन्ड को ऐसे लगा जैसे उससे मच्छर टकराया हो, परंतु अपमान, वो धधक उठा। सहने की सीमा आ पहुंची। शायद बॉन्ड मजबूरी में ये सब भी सह जाता, परंतु जब चीनी ने उसे मुक्का लगाया तो वेश्या प्रकार की वो स्त्री खिलखिलाकर हंस पड़ी।
वो हंसी बॉन्ड को तीर बनकर चुभी। फिर भी अपने आप को बहुत अंकुश में रखते हुए बॉन्ड ने चीनी का मुंह बचाकर कंधे पर एक मुक्का जमा दिया। चीनी संभल नहीं सका। ऐसे चीखा जैसे उसे जिबह किया जा रहा हो और चारों खाने चित्त अपनी प्रेमिका पर गिरा। वो स्त्री बोली,
इस बदतमीज को पहलवानों से पकड़वा कर पिटवाओ।
उसी क्षण चीनी के दुर्भाग्य से कॉर्निवाल का बैंड बज उठा।
कोई कोई है?
उठता हुआ चीनी चीखा। बैंड की आवाज में चीनी की आवाज खो गई। कुपित चीनी ने उठते उठते सलाद की भरी एक प्लेट बॉन्ड पर फेंकी। उछलकर बॉन्ड प्लेट से बच गया और अब वो भूल चुका था कि उसका यहां आने का उद्देश्य क्या था। उठते हुए चीनी के फिर उसी कंधे पर बॉन्ड ने मुक्का जमा दिया। वो फिर हाय हाय करता हुआ गिरा। इस बार स्त्री चीनी की हिमायत के लिए उठी। बॉन्ड ने यूं ही उसे एक और धकेल दिया। डेरे के कोने में वो औंधी जाकर गिरी। वो फिर नहीं उठी, औंधी ही पड़ी रही। परंतु कुपित चीनी अब रिवॉल्वर निकाल चुका था। देखकर बॉन्ड और भी कुपित हुआ। उछलकर बॉन्ड ने उससे पिस्तौल छीनकर एक और फेंक दी और अब बिना परवाह किए चीनी पर मुक्के बरसाने शुरू कर दिए। चीनी ने चीखना बंद कर दिया। चीनी गिर पड़ा, परंतु बॉन्ड ने उसे तब भी नहीं छोड़ा। जब बॉन्ड का गुस्सा हल्का हुआ तो देखा चीनी सिसक रहा था, मुंह से खून बह रहा था, आंखें पथरा सी गई थी। बॉन्ड उठा, अपनी टाई ठीक की और डेरे से बाहर निकल गया। डेरे से बाहर आकर जब उसे खुली हवा लगी तब होश आया कि वो क्या कर बैठा है। एक विचार से वो सिहर उठा। अगला दृश्य। बागारोफ से क्या कहेगा? बागारोफ। कुल मिलाकर बागारोफ एक बोतल साफ कर चुका था। टेंट का पर्दा हटाकर बॉन्ड ने अंदर प्रवेश किया। बागारोफ! साक्षात गम की मूर्ति बनकर बॉन्ड बोला। तो चले, उठता हुआ बागारोफ बोला। मित्र बागारोफ, क्या बकते हो? मैं, यानी कि मुझे गाली देते हो बिना तुम के जानवर? मैं तुम्हारा मित्र हो सकता हूं? यानी कि मैं बागारोफ, जासूसों का चचा, तुम्हारे जैसे लकड़बग्घे का मित्र हो सकता हूं? मुझे अफसोस है। किस बात का अफसोस है? चीनी। चीनी ज्यादा नाराज है। तुम बैठो, मैं उसे जाकर समझाता हूं। मैं उसकी बदतमीजी सहन नहीं कर सका। यानी मैंने हाथ रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन बागारोफ चौंका। बेड़ा गर्क, क्या उसे खत्म कर दिया? शायद खत्म हो जाए, शायद बच जाए, लेकिन उसकी दो चार हड्डी पसली जरूर टूटी होंगी। उत्तर में बागारोफ उछला और उसने बॉन्ड को सिर से ऊंचा उठाकर नीचे की ओर झुकाया। चचा, मैं इस समय सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि उस मकसद को याद करो जिसके लिए हम दोनों साथ हैं।
बड़े मार्के की बात कही थी बॉन्ड ने। बागारोफ के बढ़े हुए हाथ रुक गए। बॉन्ड उठा। सचमुच मुझसे ये गलती हुई और जैसे भी हो, अब यहाँ से हमें बचकर निकलना है। निश्चय ही चीनी पुलिस बुलाएगा। हम्म हमें ये स्थान तुरंत छोड़ देना चाहिए। हम्म जन्नत निशा में मित्रों से मिलकर निर्णय करेंगे कि क्या करना है। ठीक है, मैं तट पे पहुँच रहा हूँ, तुम भी वहाँ आ जाओ। बागारोफ ने अपना सामान समेटा और पीठ पर सामान रखकर कॉर्निवाल से बाहर आ गया। रास्ते में वो शराब की दुकान पर रुका और आधी बोतल वहाँ साफ़ करके आधी बगल में लगा ली। वो बॉन्ड से पहले ही तट पर पहुँच गया। चाहता था बॉन्ड से पहले कोई मोटर बोट जन्नत निशा पहुँचने के लिए तय कर ले। संयोगवश उस समय तट पर बोट नहीं था। तट पर मछुओं का एक छोटा सा स्टीमर खड़ा था। नशे की झोंक में बागारोफ उस पर चढ़ गया। स्टीमर में उस समय एक व्यक्ति था जो शायद फायरमैन था। जैसे शीघ्र ही स्टीमर चलाने की तैयारी में है ऐसा लगता था। बच्चे, बागारोफ ने फायरमैन युवक के कंधे पर हाथ रखा। सब लोग कहाँ गए? कार्निवाल देखने, उत्तर मिला। सचमुच छोटा सा सुंदर स्टीमर है तो कार्निवाल देखकर मछली पकड़ने जाओगे? हाँ बीस मिनट जाना और बीस आना। हमें जरा जन्नत निशान तक छोड़ आओगे बच्चे? स्टीमर के फायरमैन ने गौर से बागारोफ को देखा। ज़्यादा पीली है शायद। ये यात्री स्टीमर नहीं, मछली पकड़ने का प्राइवेट कंपनी का स्टीमर है। नीचे चलो। फायरमैन ने बागारोफ को बाहर धकेला। वो निरंतर बागारोफ को बाहर धकेलता चला जा रहा था। मस्ती में बागारोफ भी बाहर निकलता चला गया। तब जबकि वो नीचे उतरने वाली सीढ़ियों पर पहुँच गया था, उसने देखा कि बॉन्ड आ रहा है। अकेला नहीं, वो स्त्री भी थी जिसका हरण करके ले गया था। पंछी, शराब की मस्ती में बागारोफ ने पुकारा, उड़कर ऊपर आ जाओ। फायरमैन को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि जिस व्यक्ति को वो इतनी दूर धकेल कर ले आया था, वो पहाड़ की तरह अडिग हो रहा है, हिलाए नहीं हिल रहा है। बॉन्ड उस स्त्री को घसीटता हुआ ऊपर ले आया। बात क्या है? ऊपर आकर बॉन्ड ने पूछा। मैं इस छोकरे से कह रहा हूँ कि ये हमें जन्नत निशा तक छोड़ आए, मुफ़्त नहीं, पैसे देंगे। ठीक कहते हो, लेकिन लड़का मानता नहीं। इसके बाप से कहो। यही तो दिक्कत है कि स्टीमर में इसके सिवा कोई नहीं है, दूसरा मोटर बोट भी तो नहीं है। मैं इसे समझा दूँगा। क्या? बागारोफ चौंका। प्यार से समझाऊँगा। समझाओ। फायरमैन को बाहों में भरकर बॉन्ड अलग से ले गया। मिस्टर, तुम लोग शराबी हो। मैं कहता हूँ स्टीमर से नीचे उतर जाओ वरना पुलिस को बुलाऊँगा। मेरी बात सुनो मिस्टर, हम लोग शराबी हैं या नहीं, इससे तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम तुम्हें जन्नत निशा चलने के सौ डॉलर देंगे। मैं नहीं जा सकता। अच्छा सुनो, खुशामद के स्वर में बॉन्ड ने कहा, तुमने वो स्त्री देखी है ना? कौन स्त्री? अरे वही जो मेरे साथ है। उधर देखो, वो खड़ी। हाँ कैसी है? अ, अच्छी है। पसंद है?
क्या मतलब? हम वो स्त्री भी आज की रात के लिए तुम्हें दे देंगे। अब तो खुश हो ना, जाकर इंजन चालू करो, हमें जल्दी जन्नत निशा पहुंचना है। फायरमैन अपने मन में इस निश्चय पर पहुंचा कि ये लोग समझाने से नहीं समझेंगे। वो चिल्लाया, पुलिस! बॉन्ड फिर आपे से बाहर हो गया। कुपित होकर उसने फायरमैन को दोनों हाथों में उठाया और रेलिंग से नीचे पानी में फेंक दिया। पुलिस! पुलिस! पानी में पहुंचकर भी उस व्यक्ति का चिल्लाना जारी था। ना चाहते हुए भी एक अपराध हो गया कि बॉन्ड ने इंजन स्टार्ट कर दिया। छक छक करके स्टीमर चल पड़ा। अगला दृश्य। बॉन्ड इंजन से उलझा हुआ था। वो अकेला ड्राइवर भी था और फायरमैन भी। बागारोफ उसके पास जाकर अरबी की बजाय फ्रांसीसी में बोला ताकि वो स्त्री समझ ना सके। डबल ओ सेवन। मैं जानता हूं चिचा बागारोफ। क्या जानते हो? यही कि हम दोनों शत्रु हैं और सिर्फ एक उद्देश्य के लिए साथ हैं। इसके अलावा तुम्हें और भी कुछ जानना चाहिए मूर्ख आदमी। कुछ और भी जानता हूं, ये कि मुझसे गलती के बाद गलती होती जा रही है। गलती का प्रायश्चित भी कुछ सोचा है रे। तुम कॉर्निवाल से भागे हो, अगर चीनी जिंदा है तो तुम्हारी खोज तुरंत चालू हो गई होगी। अगर वो मर गया तो भी खोज तुरंत चालू हो गई होगी। इसके बाद आए स्टीमर पर। क्या आप विश्वास करेंगे चचा बागारोफ, मैंने बहुत संयम में रहने की कोशिश की। मैंने उस व्यक्ति को जन्नत निशा तक पहुंचने की एवज में सौ मीको डॉलर देने का प्रस्ताव रखा और और जब वो इस प्रस्ताव पर राजी ना हुआ तो मैंने उससे कहा कि मैं आज रात के लिए तुम्हें यह स्त्री भी दे दूंगा। परेशान और चिंतित बागारोफ को बरबस ही हंसी आ गई। <laughs> अच्छा, तो क्या ये स्त्री भी तुम्हारी नजर में डॉलर की तरह बैंक नोट है? दरअसल मैं उससे झगड़ना नहीं चाहता था। हम्म, परंतु उसने मेरे सुझाव पर विचार करने के बजाय शोर मचाना आरंभ कर दिया। मैं मजबूर हो गया। मूड बनाने के लिए बागारोफ ने बोतल में से दो घूंट ली, फिर बोला, मान लिया कि तुम जन्नत निशा की जेटा तक सुरक्षित पहुंच गए। मैं ऐसा नहीं मानता। क्या मतलब? स्टीमर वाले व्यक्ति को मैं जान से नहीं मार सका। यार, मैंने जबरदस्त भूल की। वो संयोग ही था कि स्टीमर निर्विघ्न चालू हो गया, वरना पुलिस चौकी वहां से अधिक दूर नहीं थी। मेरा ख्याल है कि अब जन्नत निशा की जेटी पर पुलिस हमारे स्वागत के लिए तैयार होगी। बागारोफ ने एक घूंट और ली। पुलिस का गम नहीं है बेटा बॉन्ड, लेकिन गड़बड़ी होने से यार लोग हमारी खिंचाई करेंगे और हम उद्देश्य भ्रष्ट तो हो ही गए हैं। चचा, सुन रहा हूं, बके जाओ। मैं अपनी कमजोरी जानता हूं। हम्म, दिक्कत तो यह है कि मैं शांत होकर बैठ नहीं सकता। मुझ में धीरज नहीं है। इसका मतलब है बीमार हो, इलाज की जरूरत है। सवाल यह है कि बिना बाधा के हम लोग अपना उद्देश्य कैसे प्राप्त करें। बागारोफ ने उसकी ओर बोतल बढ़ा दी। लो, दो घूंट पी लो, जो होगा देखा जाएगा।
जहर बोने से अमृत नहीं मिला करता। पसंद करो तो एक रास्ता है। रास्ता? चचा, आप कुछ भी सोचें, दुनिया कुछ भी कहे, लेकिन मेरा दृढ़ विश्वास है कि मिस्टर विलियम हमें कतई गलत चीज़ नहीं दे सकते। वाह बेटा, दो घूंट पीते ही बहक गए। बात जन्नत निशा जेटी और पुलिस की हो रही थी, विलियम कहाँ से आ गए? मैं मास्टर आंख की बात कर रहा हूँ, जबकि फ़िलहाल तुम्हें पुलिस आंख की बात करनी चाहिए। मैं जुआरी मनोवृत्ति का आदमी हूँ, भाग्यवादी भी हूँ और शांत नहीं बैठ सकता। आगे बको। फ़िलहाल जन्नत निशा जेटी पर जाना ठीक नहीं होगा। मैं आपको जन्नत निशा के उत्तरी छोर पर उतार दूँगा। स्टीमर में एक डोंगी भी है, किनारे पर उसी से चले जाना। क्या तुम्हारा आत्महत्या का इरादा है? हाँ, या तो किसी की हत्या या आत्महत्या। स्टीमर में ईंधन काफ़ी है, खाना भी जुट जाएगा। मैं वहाँ जाऊँगा जहाँ मास्टर आंख ले जाएगी। बागारोफ चौंका। बॉन्ड कह रहा था, मैं सदा हीरो रहा हूँ, तख्त और तख्ते के बीच खेल सकूं ऐसा जुआरी हूँ। बॉन्ड, कहिए, हमारी पुश्तैनी शत्रुता का फैसला होना बाकी है। वो तो अवसर पर होगा ही, परंतु अब तुम्हें चचा कहने की छूट है। चचा उछलकर बॉन्ड बागारोफ के गले में बाहें डालकर लटक गया। फिर वो दुबकी सी खड़ी स्त्री के सम्मुख पहुंचा और उसे बाहों में उठाकर नाचने लगा। स्टीमर का रुख बदल गया। रात गहरी हो चुकी थी। मीको के द्वीप पीछे छूट गए थे। अगला दृश्य, जगत और गुलजहां। गुलजहां और जगत। जगत निश्चिंत था, इसीलिए कि आज रात उसे कोई काम नहीं करना था। सारी जिम्मेदारी भुवन की थी। जगत अपने रंग था, परंतु हिचकॉक को इतने आराम से नींद आनी कठिन थी। सोचा कि क्यों ना जुआ घर में दो तीन घंटे भाग्य ही आजमा ले। जब वो राजमहल के दरवाजे से निकल रहा था तभी भुवन को गिरफ्तार किया गया। सभी कुछ उसकी आंखों के सामने हुआ। हिचकॉक को स्वाभाविक घबराहट हुई। वो वापस राजमहल ना जाकर चिंतित सा भुवन की गिरफ्तारी की सूचना देने राजेश और जयंत के होटल पहुंचा। वहां नई सूचना मिली। सूचना प्राप्त करने में कोई दिक्कत नहीं हुई। सारे होटल में चर्चा थी कि दो भारतवंशी दक्षिण अफ्रीका के नागरिकों को पुलिस गिरफ्तार करके ले गई। स्थिर मन से हिचकॉक ने सोचा कि राजमहल खतरे से खाली नहीं है, क्यों ना बॉन्ड और बागारोफ को गिरफ्तारी से बचा लिया जाए। हिचकॉक मोटरबोट लेकर कार्निवाल पहुंचा, परंतु कार्निवाल में तो हड़कंप मचा हुआ था। पता लगा कि दो यूरोपियन जुआ विशेषज्ञों ने मालिक को जान से मारने की कोशिश की। पुलिस भागदौड़, कार्निवाल अस्त व्यस्त सा हो रहा था। वो वापस तट पर पहुंचा। तट पर पुलिस की हलचल थी। कार्निवाल के बहुत से दर्शक वहां आ पहुंचे थे। हिचकॉक वापस जन्नत निशा आ गया। भुवन, राजेश, जयंत तथा बॉन्ड और बागारोफ सभी तो गड़बड़ में थे।
हिचकॉक सोचने के लिए विवश हुआ कि अब क्या किया जाए। राजमहल जाने में खतरा था, परंतु जगत का हालचाल जानना भी तो ज़रूरी था। साहस करके हिचकॉक ने गाड़ी ली और राजभवन ही जाने का निश्चय किया। हिचकॉक गाड़ी में बैठा था और हाथ में किसी भी परिस्थिति से जूझने के लिए तैयार रिवॉल्वर थी, परंतु उसे आश्चर्य हुआ। दरवाजे पर उसका परिचय पत्र देखा और जाने दिया। तब मामला उसकी समझ में नहीं आया। वो अपने कमरे में पहुंचा, परंतु कुछ देर वो कमरे का चक्कर लगाता रहा। वो अपने कमरे से निकला और गुलजहां के कमरे के दरवाजे पर पहुंचा। हिचकॉक ने दरवाज़ा खटखटा दिया। एक बार, दो बार, दसियों बार दरवाज़ा खटखटाने पर दरवाज़ा खुला। दरवाज़ा खोलने वाला स्वयं जगत ही था। हिचकॉक को देखकर दांत पीसते हुए जगत झल्लाकर बोला, तुम गड़बड़ है, मेरे पीछे चले आओ। इतना कहने के बाद हिचकॉक वहां रुका नहीं। जगत कुछ क्षण बाद कमरे में पहुंचा। बको, भुवन गिरफ्तार हो गए। क्या? जगत चौंका। राजेश और जयंत अपने होटल से गिरफ्तार कर लिए गए हैं। क्या बकते हो? मेरे पास एक और भी बुरा समाचार है। बॉन्ड और बागारोफ ने कार्निवाल के चीनी मालिक को कत्ल करने की कोशिश की। उसका उन्होंने ऐसा बुरा हाल कर दिया है कि वो चीनी अब ना मुर्दा रहा ना जिंदा। पुलिस उन दोनों को खोज रही है। हम्म, जगत ने अपना सिर थपथपाया। अब बोलो क्या करना है? कुछ तो करना ही पड़ेगा, लेकिन मामू हो तुम मनहूस आदमी, सभी खबरें बुरी लेकर आए हो। यार लोग कहाँ बंद हैं? अभी ये जानकारी नहीं है, मेरा ख्याल है जेल पहुंचाया गया है। हम्म, जगत कुछ सोच रहा था। यकायक बाहर कुछ शोर हुआ। कुछ ही क्षण बाद महल की खतरे की घंटी बज उठी। ये क्या गड़बड़ है? देखता हूं। हिचकॉक दरवाजे की ओर बढ़ा। हिचकॉक बाहर रेलिंग में पहुंचा। हर ओर भागा दौड़ सी हो रही थी। महल की दीवार पर लगी सर्च लाइट ऑन कर दी गई थी। चकाचौंध कर देने वाला उजाला था। अगला दृश्य। महल में हड़कंप मच गया। जेल से नूर खां सीधा महल ही आया था। वो देखना चाहता था कि अब सुल्ताना का क्या हाल है। हिचकॉक से कुछ ही क्षण पहले वो पहुंचा था। दरवाजे पर ही उसे महल का दरोगा मिला। नूर खां ने पूछा, ज्योतिषी हुमाम गए नाराज होकर? जी नहीं, वो हजरत बेनाम के बारे में पूछताछ करते रहे। हमने कह दिया कि वो नहीं आए। ठीक किया। आला हुजूर सुल्ताना का क्या हाल है? मैंने मालूम नहीं किया हुजूर। जैसा आपका हुक्म था, महल की दासियों के अलावा किसी को वहां जाने की इजाजत नहीं है। बेवकूफ, तुम महल के दारोगा हो, तुम्हें हर वक्त सुल्ताना साहिबा का हाल चाल मालूम रखना चाहिए। आओ मेरे साथ। नूर खां सीधा सुल्ताना के शयनागार में पहुंचा। देखकर चौंका। सुल्ताना अपने बिस्तर पर नहीं थी। महल के दारोगा का चेहरा फक पड़ गया। उसी क्षण उसने देखा कि सामने एक ही आदमकद तस्वीर दरवाजे की तरफ खुली हुई है। आश्चर्यचकित सा नूर खां उस ओर बढ़ा।
दरवाज़ा, फिर सीढ़ियां, आगे आगे नूर खां, फिर महल का दरोगा, पीछे पीछे सुल्ताना की निजी दासी। सीढ़ियां महल के पिछले भाग पर समाप्त हुईं। आज तो कदम कदम पर पहरा था, महल के पीछे भी पहरा था। दरोगा आगे बढ़ा। क्या आला हुजूर सुल्ताना इधर से गुजरी हैं? आला हुजूर शाही कब्रिस्तान में हैं। दरोगा ने, नूर खां ने तथा अन्य दासियों ने संतोष की सांस ली। सुल्ताना की इस हरकत पर खींचता हुआ नूर खां शाही कब्रिस्तान के दरवाजे पर पहुंचा। अंदर कब्रिस्तान में बिल्कुल घुप अंधेरा था। क्या बकवास है? नूर खां दरोगा पर चिल्लाया। अंदर अंधेरा क्यों है? फौरन उजाला किया जाए, महल की तमाम सर्च लाइटें भी जलाई जाएं। दरोगा अंधेरे में ही बढ़ा और अंदर शाही कब्रिस्तान में जाकर लाइन का स्विच खोल दिया। कब्रों पर प्रकाश फैल गया। परंतु सुल्ताना कहाँ है? नूर खां चीखा। आला हुजूर! नूर खां की चीख से शाही कब्रिस्तान की गुंबदें गूंज उठी। ऐसे मानो इस विशाल कब्रिस्तान की रूहें नूर खां का मजाक उड़ा रही हों। पागल की तरह नूर खां ने दौड़ते हुए सारे कब्रिस्तान का चक्कर लगा दिया। कहीं सुल्ताना नहीं थी। उधर महल का कोना कोना छाना जा रहा था, परंतु सुल्ताना नहीं थी। सुल्ताना कहीं नहीं थी। और अंत में निर्णय हुआ कि सुल्ताना महल में नहीं है। नूर खां का अब कूटनीतिज्ञ रूप था। उसने महल के दारोगा को और सुल्ताना की पांच निजी दासियों को महल के सम्मुख कतार में खड़ा होने का आदेश दिया। आदेश दिया गया कि दरोगा और दासियों के हाथ पांव बांध दिए जाएं। राज्य अतिथि चकित से दूर खड़े देख रहे थे। महल के नौकर चाकर और पहरेदार आदि सहमे से खड़े थे। गंभीर नूर खां ने जोर से कहा ताकि सभी सुन सकें, मैं सब कुछ सहन कर सकता हूं, परंतु नमक हरामी सहन नहीं कर सकता। आला हुजूर सुल्ताना को ना जाने कौन जालिम चुरा कर ले गया है। ये सब तुम्हारी साजिश से, लापरवाही से हुआ है, इसीलिए तुम्हें मृत्यु दंड दिया जाता है। इन्हें गोली मार दी जाए। दासियों और दरोगा का रुदन गूंज उठा, परंतु यमदूत की भांति कुछ राइफलधारी आदेश का पालन करने सामने आ गए थे। उसी क्षण यकायक दरोगा और दासियों के भाग्य से महल की बिजली गुल हो गई। महल ही की क्यों, दूर दूर तक अंधेरा छा गया था। अंधेरे में नूर खां की आवाज गूंजी, देखो मुजरिम भागने ना पाए, गोली सुबह मारी जाएगी, साथ में वो भी होंगे जो बिजली गुल होने के जिम्मेदार होंगे। परंतु बिजली तो पूरे मीको द्वीप की बंद हुई थी, क्यों? अगला दृश्य। ये जेल का एक भाग ही था। दो मंजिल की खूबसूरत बिल्डिंग, सामने लॉन और होटल जैसी व्यवस्था। जो चाहे वो खाए, यानी जो लिया जाए उसके बिल पर हस्ताक्षर जरूर करने होते हैं। देखकर कुछ अजीब भी नहीं लगा। मीको द्वीप समूह कुल मिलाकर छोटा सा देश है। हर कदम पर और मामले में वो पैसे की बात सोचे तो आश्चर्य क्या।
कुल चालीस संदिग्ध व्यक्ति गिरफ़्तार होकर यहाँ आए थे। प्रत्येक से नूर खान ने स्वयं साक्षात्कार किया था और प्रत्येक पर जुर्माना किया था। जुर्माना और जेल का बिल विदेशी मुद्रा में चुकाइए और मी को छोड़ दीजिए, केवल इतनी शर्त थी। प्रत्येक यात्री को एक कमरा दिया गया था। भुवन जेल देखकर प्रसन्न हुए। खासा बिस्तर, अच्छा फर्नीचर। जो वार्डर उन्हें उनके कमरे तक छोड़ने आया था, वो ये भी कह गया था, घंटी बजाने के लिए बटन दबाएँ, खाना तैयार है, हर प्रकार की शराब मिल सकती है। फ़िलहाल आपको सिर्फ़ बिल पर हस्ताक्षर करने होंगे। घंटी बजाते ही बैरा हाजिर हो जाएगा। भुवन निश्चिंत थे। जेल की दीवार उन्हें घेरे नहीं रख सकती थी। कमरे का एकांत उन्हें पसंद आया। उन्होंने दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। फिर पूरे कमरे की अच्छी तरह जाँच की। जब उन्हें विश्वास हो गया कि कमरे में कोई जासूसी उपकरण नहीं है, तब उन्होंने अपना बेतार यंत्र चालू किया। हेलो हेलो, जुपिटर। उधर से उत्तर मिला, हाँ, मैं जुपिटर बोल रहा हूँ। मैं स्वयं ही जुपिटर बोल रहा हूँ। बहुत देर से तुम्हारी प्रतीक्षा में था। मास्टर आंख का प्रयोग किया? स्वयं विलियम बोल रहे थे। हाँ। परिणाम, हम गलत जगह पर हैं। लेकिन गलत जगह पर तुम क्यों हो? मास्टर आंख पर तुम पूर्ण विश्वास कर सकते हो। सही जगह पर पहुंचो। शायद सुबह हम मास्टर आंख के सहारे चलें। अभी क्यों नहीं? अब से पहले क्यों नहीं चल दिए? और मुझसे कहो कि क्या दिक्कत है? दिक्कत कुछ विशेष नहीं, दरअसल एक तमाशा खड़ा हो गया है। कैसा तमाशा? मैं जेल में हूँ। क्या? हाँ जुपिटर, कुछ स्थिति ही ऐसी बन गई, किंतु चिंता की कोई बात नहीं है। सुबह हम मास्टर आंख के संकेत पर समुद्री सफ़र आरंभ कर देंगे। जरा ठहरो, तो अब समुद्री सफ़र होगा ना? मास्टर आंख का आदेश जो है। ठीक है, तब देश और कानून की सीमा से बाहर की समस्या है ना? लगता तो ऐसा ही है। ये अच्छा हुआ। जेल में अकेले हो? अभी कुछ नहीं कह सकता, अभी तो आया हूँ। मैं शीघ्र ही ये जानने की कोशिश करूँगा। सुनो जी, मैं तुम्हारी मदद के लिए आ रहा हूँ। चिंता मत करो, बिल्कुल निश्चिंत रहो। लेकिन जुपिटर, इसकी ज़रूरत नहीं है। जुपिटर, जुपिटर, मैंने इस दौर में यहाँ के चप्पे चप्पे की जानकारी प्राप्त कर ली है। परंतु लगता था उधर से यंत्र बंद कर दिया गया था। किंतु नहीं, यंत्र चालू था। कुछ क्षण बाद ही उधर से आवाज़ आई, हेलो हेलो, जुपिटर, जुपिटर को बुलाओ। संदेश दे दें श्रीमान, जुपिटर अभी अभी चले गए हैं, कृपया संदेश दे दें। उनसे कहो कि तकलीफ़ ना करें, उनसे कहो कि वे विश्राम करें, हम उनके आदेशानुसार शीघ्र ही ठीक दिशा में चल पड़ेंगे। जो आ गया।
विलियम के आने का निश्चय। कुछ क्षण भुवन परेशान से रहे। ओ नहीं, भुवन ऐसा नहीं चाहते थे। फिर उन्होंने डायल घुमाया। Hello, Venus hello, Venus. जी, मैं वीनस बोल रही हूँ। सुनो वीनस, एक काम तुम्हें सौंपता हूँ। आज्ञा दीजिए। पूरी शक्ति लगाकर यह काम करना होगा। आप विश्वास करें, जुपिटर ने एक ऐसा निर्णय लिया है जो मुझे पसंद नहीं है। वो हम लोगों की सहायता के लिए आ रहे हैं। क्या उनका आना आवश्यक है? बिल्कुल आवश्यक नहीं है वीनस, बिल्कुल आवश्यक नहीं है। यही तो मैं कहना चाहता हूं, परंतु दिक्कत यह है कि वो अब मेरे कहने से अपना निश्चय शायद ना बदलें। तब क्या करना होगा? तुम उनसे अनुरोध करो। क्या मेरा अनुरोध वो मानेंगे? मेरा ऐसा अनुभव है, वो हमेशा बेटों से अधिक बेटियों की बात मानते हैं, परंतु मेरा ऐसा अनुभव नहीं है। वो अपना निश्चय ना बेटों के कहने से बदलते हैं ना बेटियों के कहने से। परंतु विश्वास करें, मैं अपनी ओर से पूर्ण प्रयत्न करूंगी। तुरंत, तुरंत ही तो। नमस्कार। नमस्कार। भुवन ने यंत्र बंद करके जेब में रखा और फिर कमरे से बाहर आ गए, ये जानने के लिए कि नूर खां के चक्र में वो अकेले फंस गए हैं या कोई और भी फंसा है। अगला दृश्य।